परवीन तोगडिया ने उगली आग जानिये कौन है परवीन तोगडिया ये वोही परवीन तोगडिया है जिसने हिंदू महासबा में आकर आपस में फूट डाली आज यही आग उगलने वाला ये वोही परवीन तोगडिया है जिसने 2002 के कुजरा दंगों में शिर्कत की थी पेन होनी चाहिए तो ये पार्टिया आतंगवादियों को ट्रेनिंग सस्ते देंगे कश्मीर में आतंगवाद बन सकता है यह तालिबान पैदा हुए पाकिस्तान के तब्लीग जमाद के मदर्सों में भारत के हर गाउं में और सहर में मुंबई में तब्लीग जमाद उनके उनका मोलवी है पाकिस्तान में तब्लीग जमाद के एक करोड से कम लोग थे उनने 75,000 तालिबान पैदा किये भारत में 7 करोड तब्लीग की है तो भारत का तालिबानी करण का खत्रा ज्यादा है भारत सरकार को तालिबानों का विचार का केंदरा आइडेलोजी का दारूल उलूम देवबन तब्लीग जमाद और जमायते उलिमाहेहिं तीनों पर ततकाल प्रतीबंद लगाना है। में भेज देना चीए वरना भारत का तालिबानी करन आतंगवादी घठना से भारत बच्च नहीं पाएगा आतंगवादियों से रिलेशन रखने का जिनको शौक है वो शौक पुरा करे यहां तक कि फ्रांस ने ऐसे नाइजेरिया के मुसल्मानों को सण दिया था उनकी दूसरी तिसरी पेड़ी फ्रांस के पुलिस का गला काट रही है जिनको यह शौक है वो अपना गला कटवाए हैं हम तो नहीं कटवाई हैं नरेंद्र मुदी जी देश के पंतकादान है आपको विश्वा से इस्तिती में वेपूरा नहीं होने देंगे हमारा द्रडविश्वा से अमारे बड़े भाई नरेंद्र भाई दारुलून देवबंद कबलीक जमात और जमायते उलायन में हिंदून की मस्जिद मदलशों पर तुरंत प्रतिबंद लगा देंगे हमारा द्रडविश्वा द्रडवे पूरा करें जिस तरह से महाराष्टे की स्कीती देखी जाए रहे आप यहां पर आया होए हो यहां की स्कीती बीजेपी वर्सेस अभी सिर्शना जो दोने हिंदू को आज के मुद्य पर एक जगह में जीवस्यानावर भाजपा का नाम बड़ा कर देका काम दोनों कर रहे हैं इसलिए दोनों एक दूसर को थैंक्यू करके सवा रुप्या पप्लिसिटी के लिए एक दूसर को भेज देखी मुंब्रिमान अगर पाली का चुनाव में क्या बजंदल के कारकरता खड़े आव में हम खड़े नहीं है जेज स्री रान तो पाकिस्तान का समर्थन नहीं तालीबान पाकिस्तान में प्यदा हुए पाकिस्तान उनकी मा है और दावर्म देवबंध भारत का उसका बाप है जैज किस तरह से अमरुल्लट साले उप्राश्टरपती है माजी उप्राश्टरपती आफगानिस्तान के उन्होंने भी इस तरह से आरोप लगा था कि तालीबान और पाकिस्तान और जो हकाली ने टोर्प है इनका एक सबंध है एक अरोप है तो आपके क्या लगता है किस तरह से अभी मतलब देश को अभी किस तरह से इस पूरे सुरेश्य के वाड़े में कांग करना चाहिए इसा आपको लग रहा है सब पर प्रतिबंद लगा जाए कि रास्ता है वह करोगे तो भारत का तालिप आने का प्रविजन क्या था को में मेरे कारकरता को चार पंच बातें समझाने वाला हूँ हिंदुस्तान में कोई भी हिंदु को हेल्प की जरूरत है तो 24 गंटे की हिंदु हेल्प लाइन है एक लाख लोगों को मदद करते हैं दूसरा इंडिया हेल्प लाइन है कोई गरीब दीना डॉक्टर नहीं देगा तसगार अरोज एक मरीज की सिवा देते हैं तिसरा है एक उठी अनाज हम घरों में थेली बाटकर अनाज एक जित करतें गरीब हिंदु को देते हैं तो यह सब बातिय करता को सिखा ड़े आएं सर अंतराष्टिया अभी आपका हिंदु करते हैं इस तरह से जन्हें बढ़ता हुआ जाहिदा आगे और इसका कहीं न कहीं जो जट्का है वो भी एश्टी या फिर इन संगतन जाके आगे हिंदे मंचा करते हैं नाया नहीं समय करते हैं परड़त करते हैं designs मनेटे आभी में सीन्हें फेलस व्लाभेशन आगे हैं तो रहते हैं संधोल जांतरे हैं मेंकी गताब हो यहां पलाट स्भी चाभी है इस शेट्री